धनु_राशि वाले जातक फरवरी मार्च 2023 13 फरवरी के बाद आपके जीवन में होगा बड़ा बदलाव। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Dhanu Ki Duniya में। फरवरी और मार्च का महीना कैसा रहेगा, यानी कि 13 फरवरी के बाद और मार्च का पूरा महीना बेहद खास रहेगा धनु_राशि वाले जातकों के लिए। ग्रह नक्षत्रों की क्या चाल रहेगी, कैसे परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे इस अवधि में, इन सारी बातों के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे, हम लोग जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं ये अवधि कैसा रहेगा, समय क्या परिवर्तन लेकर आएगा। वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, भाई बंधुओं से, मित्रों से, माताओं से, बहनों से निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो दोस्तों नीचे जो लाल बटन दिख रहा है उसे दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे परिवार का हिस्सा बनिए। सब्सक्राइब कर दिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की और जानते हैं यह समय आपके लिए कैसा रहेगा। ये डेढ़ महीने की अवधि है। इन डेढ़ महीनों में शुरुआत में आपको सौभाग्य का पूरा साथ मिलेगा। आप जिस काम का बीड़ा उठाएंगे उसमें आपके अपने मित्रों और परिजनों की पूरी मदद आपको मिलेगी। इस दौरान आप अपने कार्यक्षेत्र में बड़ा बेस्ट परफॉर्मेंस करके दिखाएंगे, बड़ा अच्छा करके दिखाएंगे। सीनियर आपके काम की तारीफ भी करेंगे। यदि आप नौकरी में बदलाव की सोच रहे थे तो आपको बेहतर जगह से ऑफर आ सकते हैं। व्यवसाय में आप खुद को जो है बुलंदियों पर पहुंचनाएंगे, एक अच्छी जगह पे पहुंचाएंगे। माह के दूसरे सप्ताह में, ये जो दूसरा अंतिम सप्ताह होगा फरवरी महीने का, कोर्ट कचहरी से जुड़े कई बड़ी मुश्किलें हल हो सकती हैं। यदि आप लंबे समय से मकान के खरीद बिक्री की योजना बना रहे थे तो वो भी पूरी होती हुई दिखाई दे रही है। माह के मध्य में आपकी प्रगति के राह में आपका अहंकार आड़े आ सकता है, बीच में आ सकता है, सावधान रहिएगा थोड़ा। इस दौरान आपको दिल के बजाय दिमाग से काम लेने की ज़्यादा आवश्यकता है। हालांकि इस दौरान होने वाली यात्राएं आपके लिए लाभ का कारण बनेंगी और आपको सामाजिक दायरा जो है बढ़ाएंगी। माह के उत्तरार्ध में आपको धन लाभ होने के चांसेस बन रहे हैं, परंतु चलना खूब सोच समझ के है, अन्यथा आगे जो है आपको पैसे की किल्लत पड़ सकती है। आर्थिक स्थिति अगर आती है, कहीं से पैसे आ रहे हैं तो उसको सोच समझ कर खर्च करें। इस दौरान आपको अपने शत्रु और सेहत को लेकर भी खूब सावधान रहने की सलाह दी जाती है। प्रेम संबंध में आपसे विश्वास बढ़ सकता है। लव पार्टनर के साथ हंसी खुशी के पल बिताने के खूब अवसर आपको मिलेंगे। अविवाहित लोगों का विवाह तय हो सकता है इस अवधि में। माह के अंत का मार्च के माह के अंत की बात करें, अंत में जीवन साथी के साथ किसी धार्मिक यात्रा के योग बन रहे हैं, मतलब धार्मिक यात्रा पर आप जा सकते हैं, भ्रमण पे जा सकते हैं। इसके लिए इस लिहाज से अच्छे योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। माह के शुरुआत में कुछ एक चिंताओं के लिए रहने वाला है। संतान से जुड़ी किसी समस्या को लेकर मन थोड़ा सा परेशान रहेगा।
अचानक से आने वाले बड़े खर्चे भी आपकी चिंता का कारण बन सकती हैं। हालाँकि यह स्थिति लंबे समय तक नहीं रहेगी और माह के मध्य तक आपको चीज़ें आपके अनुकूल होती हुई दिखाई दे रही हैं। मार्च के महीने का जो दूसरा सप्ताह होगा, कार्य क्षेत्र में जो है कमज़ोर ज़्यादा बोझ करा देगा, यानी कि बोझ ज़्यादा रहेगा काम का। इस दौरान सीनियर और जूनियर में भी कमी सहयोग आपको प्राप्त होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस दौरान काम किसी दूसरे के भरोसे छोड़ने की भूल बिल्कुल भी मत करिएगा, खुद ही निपटाने का प्रयास करिएगा। यदि आप व्यवसाय में हैं तो धन के लेन देन में खूब सावधानी बरतिए। कामकाज की व्यस्तता के चलते परिवार के लिए समय न निकाल पाने के कारण मन थोड़ा चिंतित रह सकता है, मन थोड़ा खिन्न रह सकता है। हालाँकि माह के मध्य में आपको अपने जीवन की गाड़ी पटरी पर बैठती हुई नजर आएगी और इस दौरान आप अपने परिवार के साथ हँसी खुशी समय बिताने के लिए खूब समय निकाल सकते हैं। माह का उत्तरार्ध आपके कारोबार के लिए जो है शुभताएँ का लाभ लेकर आ रहा है, शुभता लेकर आ रहा है। इस दौरान आप मनचाहा लाभ प्राप्त करने में कामयाब रहने वाले हैं। प्रेम संबंध प्रसंग की दृष्टि से यह समय बहुत ही शुभ रहने वाला है। यदि आप किसी के सामने अपने प्रेम का इजहार करने की सोच रहे हैं तो ऐसा ऐसा करने पर बात बन जाएगी। वहीं पहले से चले आ रहे प्रेम संबंधों में नज़दीकियां बढ़ेंगी। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को शुभ समाचारों की प्राप्ति होती हुई दिखाई दे रही है। छोटी मोटी परेशानियों को यदि नज़रअंदाज कर दिया जाए तो कुल मिलाकर जातकों के लिए जो समय है 13 फरवरी के बाद और पूरा मार्च का महीना शुभ रहने वाला है और उन्हें इन महीनों में यानी कि डेढ़ महीने का लगभग माने तो डेढ़ महीने का जो समय है मेहनत का उम्मीद से कहीं ज़्यादा फल मिलेगा। आपने जो उम्मीद की थी कि ये फल मिले उससे ज़्यादा फल आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि आप किसी परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे हुए हैं तो आपको माह के प्रारंभ में कोई अच्छी खबर सुनने को मिलती हुई दिखाई दे रही है, कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। इस दौरान करियर कार, कारोबार की तलाश पूरी हो सकती है, पूरी होती हुई दिखाई दे रही है। करियर और कारोबार में कुछ नया तलाश कर रहे थे तो पूरी होगी। किसी महिला मित्र की मदद से कोई अटका हुआ काम भी पूरा होने से आपके मन को बड़ी राहत मिलेगी, बड़ी प्रशंसा मिलेगी। यदि आप लंबे समय से कोई वाहन या सुख सुविधा से जुड़ी चीज़ लेने की सोच रहे थे तो संभव है कि इस माह जो है इन समय में, ये डेढ़ महीनों में आपकी यह इच्छा भी पूरी हो जाए।
धनराशि प्राप्त होगी। कभी एक ऐसा सिचुएशन आएगा कहीं से बड़ी धनराशि प्राप्त होने के चांसेस भी बन रहे हैं। नौकरी पेशा लोगों के आय के अतिरिक्त स्रोत बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। संचित धन में वृद्धि होगी, जो धन आपने कमाया है उसमें बढ़ोतरी होगी। समाज सेवा के क्षेत्र में जुड़े लोगों का मान सम्मान बढ़ेगा। माह के मध्य में घर के किसी बुजुर्ग की तबीयत को लेकर थोड़ा सा मन चिंतित रह सकता है। हालाँकि करियर और कारोबार की दृष्टि से यह समय शुभता और सफलता के लिए रहने वाला है। इस दौरान व्यापार के विस्तार की योजनाएँ फलीभूत तो होती हुई दिखाई दे रही हैं। हालाँकि इस दौरान आप धन की कमी महसूस कर सकते हैं कई जगहों पर। माह के उत्तरार्ध में अपने काम की लापरवाही से बचिए, अन्यथा परेशानी होगी। लेन देन करते समय किसी को लेन देन कर रहे हैं पैसे की तो उसको लेकर थोड़ा सा सावधान रहिएगा। लेन देन को लेकर थोड़ा सा सावधान रहने का प्रयास करें। खट्टी मीठी तकरार के साथ प्रेम संबंध मधुर बने रहेंगे, प्रेम संबंध बढ़िया बने रहेंगे। कठिनाई के समय आपका जो जीवन साथी आपके साथ खड़ा रहेगा। अगर कोई बुरा सिचुएशन आता है, कोई ऐसा सिचुएशन आता है तो जीवन साथी जो है आपके साथ खड़ा रहने वाला है। जातकों को शुरुआत में जो है अपने कार्य क्षेत्र में कुछ एक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है 13 फरवरी के बाद। सीनियर और जूनियर से उम्मीद बिल्कुल भी मत लगाइएगा सहयोग पाने की, क्योंकि वो आपकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरेंगे, जिससे मन आपका खिन्न होगा। ऐसे में आपको लोगों को मिला जुला कर चलना चाहिए, आपके लिए उचित रहेगा। लोगों को मिला जुला कर चलेंगे तो बेहतर रहेगा। सेहत की दृष्टि से यह समय आपके लिए अधिक शुभ नहीं कहा जा सकता है। 13 फरवरी से 25 फरवरी तक इस दौरान कोई पुरानी बीमारी उभरने या किसी मानसिक बीमारी के चलते आपको शारीरिक कष्ट झेलना पड़ सकता है, इसलिए थोड़ा सा सावधान रहिएगा। ऐसे में शरीर से संबंधित किसी भी समस्या को भूल कर भी नज़रअंदाज ना करें, अन्यथा आपको अस्पताल के चक्कर काटने पड़ सकते हैं। माह के मध्य में छोटी या लंबी दूरी की यात्राएँ के योग बन रहे हैं। यात्रा के दौरान अपने सामान का खूब ख्याल रखें और इस दौरान वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं। व्यापार से जुड़े लोगों को माह के तीसरे सप्ताह में किसी योजना या कारोबार से धन लगाने से पहले, कहीं भी धन इन्वेस्ट करने से पहले सोच समझ कर खूब विचार करके लगाइए, अन्यथा नुकसान झेलना पड़ सकता है। यदि आपका कोई विवाद कोर्ट कचहरी में चल रहा है तो यदि आपकी सहमति से कोर्ट बाहर सुलझा लेने से बेहतर रहेगा। अगर आपकी सहमति होती है तो कहेगा कोर्ट बाहर आप सुलझा ले तो बेहतर आपके लिए रहेगा। कामकाजी महिलाओं को इस दौरान घर और कार्य क्षेत्र में तालमेल बिठाने में मुश्किल आएगी, परेशानियां आएंगी। प्रेम संबंध की दृष्टि से आपको ये जो शुरुआती फरवरी के महीने होंगे, यानी कि तेरह फरवरी के बाद शुरुआती जो समय है, थोड़ा सा सावधान रहना है। आने वाला महीना मार्च का महीना आपके लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। जल्दबाजी में भावनाओं में बहकर कोई भी निर्णय आपको नहीं लेना है। अगर ऐसा करते हैं तो परेशानी आपको होगी, इसलिए भावनाओं में बह के जल्दबाजी में आके कोई भी निर्णय आपको नहीं लेना है। माह के मध्य में जो रिश्ते नाते के जो भी समस्याएं चल रही थी वो दूर होती हुई दिखाई दे रही थी। दोस्तों यही था कैसा रहेगा तेरह फरवरी के बाद और मार्च का समय आपके लिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें, आसपास सफाई रखें, घर वालों का ख्याल रखें, साथ ही साथ अपना भी ख्याल रखें। यह समय आपके लिए मंगलमय रहे, शुभ बीते, अच्छा बीते, यही कामना करते हैं। जय श्री राधे, जय भोलेनाथ, हर हर महादेव, बम बम भोले।